इंसान की सोच पर किसी का जोर नहीं चलता है, कब और कैसे हमारे दिवाग में कैसी सोच आ जाए, इस पर नियंतरन पाना और संभव है, लेकिन हाँ, वा सोच अगर हमें परेसान करने लगे तो इससे बाहर आने की कोशिस जरूर की जा सकती है, ठीक ऐसी ही परेसानी होती है द हमारे दिमाग की तरंगे और हार्मोन बदलने के कारण दिमाग में बार बार असलील ख्यालात आते हैं, सेक्सूल बातों के बारे में सोचना, पार्टनर के साथ प्यार भड़े लमों के बारे में सोचना, संभोग संबंदित ख्यालों को मन में लाना, ये कुछ ऐसी बाते ह जो हमारा ध्यान बटकाती है और हम किसी अन्य बात पर फोकस नहीं कर पाते हैं अगर दोस्तों आपके मन में ये सभी सवाल आते हैं तो या वीडियो आपके लिए बेस्ट होने वाला है ऐसी परिस्थिती कभी कभी आये तो फिर भी हम खुद पर काबो कर लेते हैं लेकिन इस असलील खयालातों के दिमाग पर हावी होने पर क्या करे और क्या नहीं ताकि आप इस परिस्थिती से बाहर आ सके दोस्तों सबसे पहले आपको या काम जरूर करना है जब भी ऐसी कोई खयाल दिमाग में आये और आप उससे बाहर आने में और समर्थ हो रहे हो तो तूरंत अहां का अस्थान बदल दे जहां आप बैठे हैं घर पर हो या आपिस में तुरंत उठकल किसी खुले जगा में चले जाए और अगर बाहर निकलने का संभब ना हो तो आप अपना पसंदिदा म्यूजिक सुन सकते हैं ताकि आपका दिमाग उस सोच से बाहर आ सके और दोस आप क्या क्या करेंगे उसके सोची बनाएगे और फिर आप काम पर लग जाएगे इस से आपका ध्यान असलील ख्यालातों से हट कर दूसरे कामों में लगेगा जब भी लगे कि आपके मन में ऐसे ख्याल आ रहे हैं जो आपको परेशान कर सकते हैं तो खुद को किसी ना किस काम में बेस्ट कर ले ऐसे में साफ सफाई करना सबसे बेस्ट और आप्टसन होता है दोस्तों हमेशा याद रखना हमारा माइंड एक बार में एक ही चीज़ के बारे में सोच सकता है इसलिए दोस्तों आप जब बीजी रहेंगे तो आपका मन असलील बिचारों की तरफ सोच नहीं सकता है दोस्तों आपको एक बात को हमेशा ध्यान रखना है जब भी ऐसे असलील खयाल दिबाग में आए तो पौरन देखने का बिचार ना बनाईए कई लोग या सोचते हैं कि पौरन देखने के बाद उसे उस अस्तर पर पहुंच जाएंगे जिसकी उन्हें उस समय जरूरत होती है और आखिरकार एक समय के बाद उससे बाहर आ जाएंगे संभब है कि ऐसा हो भी लेकिन आपका पौरन देखना धीरे धीरे आपके दिमाग पर निगेटिव असर डालता है तो दोस्तो आपसे रिक्वेस्ट है पौरन वीडियो ना देखे दोस्तो हम आपको सबसे लास्ट में एक और सजेशन देना चाहते हैं असलील खयालातों से बचने के लिए एकसरसाइज या योग का सहरा ले मेडिटेशन भी एक अच्छा माध्यम है दिमाग को सांथ करने का तो दोस्तो याप वीडियो पैस्ता लगा कुमेंट में जरूर बताना